Hello Everyone, Today our chapter is The Peacock, Our National Bird कौन है मोर हमारा राश्ट्रिय पक्षी याद रहेगा ना आप सभी को की हमारा राश्ट्रिय पक्षी है मोर, Our National Bird Discuss, Name the Birds in the above pictures उपर जो चित्र दिये हैं, उनमें जो पक्षीयों के नाम हैं वो आपको बताने हैं तो सबसे पहले कौन है, Sparrow Next है आपका, Parrot और ये है पिकॉक When do we often see a peacock? हम अक्सर मोर को कब देखते हैं? Rainy season में, बारिश के मौसम में अधिकतर हमें मोर नजर आते हैं Next आपका question है What do you know about a peacock? आप मोर के बारे में क्या जानते हैं? तो ये आपको बताना है कि आप पिकॉक के बारे में क्या-क्या जानते हैं और अगर नहीं जानते हैं तो इस चैप्टर में हम उसी के बारे में पुरा पढ़ेंगे Birds are creatures that have feathers जो birds होते हैं वो ऐसे प्राणी होते हैं जिनके पंक होते हैं feathers का मतलब होता है पंक, wings and beaks beaks, chaunch, wings और feathers एकी बात है they are warm-blooded creatures and are always ready to fly into action ये जो पक्षी हैं इनका खून गरम होता है warm-blooded का मतलब होता है गरम खून वाले प्राणी creatures मतलब प्राणी always ready to fly into action ये हमेशा तयार रहते हैं ओडने के लिए एक action में अपने पंक फैला के और अपना एक action इनका जो होता है उस action में ये उडने के लिए always ready रहते हैं in fact, birds are the most powerful flyers of all living beings in fact का मतलब होता है वास्तव में जो पक्षी हैं वो सबसे ज़्यादा शक्तिशाली उडने वाले जीव हैं सभी सजी उपराणियों में all living beings however, not all birds can fly very high and the peacock is one of them however का मतलब होता है हाला कि सभी जो birds होते हैं सभी पक्षी होते हैं वो बहुत ज़्यादा उचाई तक नहीं उड सकते हैं और उनी में से एक है पिकोक आपका जो more है वो भी बहुत ज़्यादा उचाई तक नहीं उड सकता है there are more than 2000 species of birds in our country among these the most beautiful, attractive and brilliantly colored one is the peacock अरे देश में 2000 से भी ज़्यादा प्रजाती के पक्षी हैं जो की उड़ते हैं मतलब जो पक्षियों के प्रजातियां हैं उसमें 2000 से भी ज़्यादा टाइप के पक्षी हैं और उन सब में से जो सबसे सुन्दर, most beautiful, attractive अकरशित करने वाला और brilliantly colored यानि एकदम चमकीला रंगीन जो एक पक्षी है वो है पिकॉक हमारा मोर इट इस अलसो अवर नेशनल बर्ड और ये हमारा राश्ट्रिय पक्षी भी है इट हैस मैनी कलर्स इसके बहुत सारे रंग होते हैं ये जो आकरशक पक्षी है वो सभी जगे जाना पैचाना है हमारे पूरे देश में सभी लोग इससे फैमेलियर है मतलब बहुत जादा परीचीत है इससे इट बिलॉंग्स टू दा फैमेली ओफ फैजंट्स क्यों होते हैं फैजंट्स होते हैं जो की लंबी पूँच वाला पक्षी होता है वो फैजंट्स दा फीमेल इस कॉल्ड दा पीहन एंड दा मेल पीकॉक कलेक्टिवली बोथ आर कॉल्ड पीफॉल उमें से जो मादा मोर होती है मतलब मोरनी जो होती है उससे बोलते हैं पीहन और जो मेल यानि जो नर होता है उससे बोलते हैं पीकॉक मोर तो मोरनी और मोर पीहन और पीकॉक Collectively both are called P-fall और वैसे दोनों को हम मोर ही कहते है The Indian P-fall lives mainly in the humid areas of the country जो भारतिय मोर है P-fall मतलब मोर और मोरनी दोनों का जो पेर है उसके लिए यूज हुआ है P-fall तो वो जो है वो कहां ज़्यादा तर रहते हैं नमी वाले एरिये में ज़्यादा रहते हैं It is found in large agriculture farms, gardens, groves and forests ये कहां ज़्यादा पाए जाते हैं बड़े-बड़े खेतों में agricultural farms होते हैं जो crushy farms होते हैं खेती की जगे होती है Gardens यानि बगीचों में groves होते हैं पेड जो बहुत सारे पेड हो and forest यानि जंगल It loves clusters of trees and grassy spaces along fresh water ponds, lakes and rivers इन्हें क्या अच्छा लगता है ये किस चीज को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं clusters of trees यानि जो पेडों का जुर्मुट होता है जाम बहुत सारे जुन्डों पेडों के या जो घास वाला अच्छा सा grassy space हो और fresh water ponds जो मीठे पानी के तालाब हो जील, lakes माना जील और rivers माना नदी इन जगें पे इन्हें अच्छा लगता है जो मोर हैं वो कई नामों से जाने जाते हैं जो इसका साधारन सामान्य अर्थ है संस्कृत में मोर का उसे मयूरा भी कहते हैं संस्कृत में और मयूरा का जो अर्थ होता है वो होता है हत्यारा अब आप सोचेंगे इतना प्यारा पक्षी और उसे मयूरा नाम दिया है हत्यारा नाम दिया है क्यों? It implies that the peacock is a killer of the killer the snack इसका ताथपर्य यह है implies का मतलब होता है अर्थ या ताथपर्य तो इसका यह मतलब है कि जो मोर है वो हत्यारा है किसका सांप का वो सांप और मोर की पुरानी दुश्मनी है मोर जो है वो सांप की हत्या कर देता है The peacock is also called नील कंठा because of its blue neck मोर को नील कंठा भी कहा है क्यों कहा है नील कंठा क्योंकि इसकी जो गर्दन है गर्दन को कंठ बोलते हैं न तो जो इसका कंठ है इसकी जो गर्दन है वो नीले रंकी है तो इसे नील कंठा भी कहते है The peacock has iridescent blue green feathers जो peacock यानि मोर है iridescent का मतलब होता है इंद्रधनुशी जो इसके feathers है वो इंद्रधनुशी रंके blue और green नीले और हरे रंक से मिलते हुए होते हैं It has colorful eye markings of blue, gold, red, etc इसकी जो आँखें हैं वो भी रंगीन होती कैसी होते हैं blue और सुनहरी लाल, gold, red यानि सुनहरा लाल रंग उसकी आँखों में होता है और other जो भी colors होते हैं, etc इसके जो पंख हैं उसकी बहुत जादा डिमांड है मार्केट में क्यों रिमांड हैं? क्योंकि इससे पंखा बनाया जाता है making hand fans इसके पंखों से हाथों का fan हाथ बनाया जाता है In some parts of the country and the world, some white peacock are fond और हमारे देश के कई जगों पे सफेद रंग के मोर भी देखे जाते हैं They too look very beautiful and attractive और वो भी बहुत सुन्दर और आकरशक होते हैं The peacock has inspired many poets since early days to compose beautiful poetry जो मोर है वो सदियों से बहुत पुराने समय से जो कवी हैं उन्हें प्रेरित करता आया है Inspired मतलब वो उनकी प्रेर्णा रहा है उन्हें प्रेरित करता रहा है सुन्दर सुन्दर कवीता लिखने के लिए क्योंकि इतना सुन्दर पक्षी जब एक कवी के सामने होता है तो वो उसके उपर अपनी एक poetry बना देता है एक कवीता बना देता है Here's a poem written on the peacock, read and enjoy यहाँ पे मोर पे एक कवीता दी गई है जिससे आप पढ़ें और उसका आनंद लें तो हम इस poem को पहले direct read करेंगे और फिर इसका अर्थ समझेंगे The title of poem is The Peacock The peacock stands tall and proud His blue and green feathers stand out from the crowd He unwraps his wings for us all to see The beautiful colors so bright and feathery As we sit and wait for the peacock's eyes to illuminate Feathers so tall and head held high What a magnificent bird All the other birds cry अब हम इसका translation करेंगे इसे समझेंगे First line है आपकी The peacock stands tall and proud जो मोर है वो कैसे खड़ा एकदम Tall, सीधा और गर्वीला एकदम उसकी जो गर्दन होती हो कितनी लंबी होती है मतलब एकदम गर्वीला जो मोर है वो खड़ा है His blue and green feathers stand out from the crowd जो इसके नीले और हरे पंक हैं वो इसे भीड से अलग करते हैं एकदम इसकी अलग पहचान बनाते हैं He unwraps his wings for us all to see ये अपने पंकों को unwrap यानी खोलता है Wings मतलब पंकों को हमारे देखने के लिए for us all to see हमें दिखाता है अपने पंकों कोल करें The beautiful colors so bright and feathery जो इसका चमकीला रंग है So bright, bright मतलब चमकीला और फैदरी मतलब एकदम मुलायम जो इसके पंक हैं वो नजर आते हैं As we sit and wait for the peacock's eyes to illuminate और जब हम देखने के लिए बैठते हैं कि कब और अपनी आखों को illuminate करेगा मतलब एकदम जगमग आएगा Feathers so tall and head held high इसकी जो पंक हैं वो भी बहुत लंबे और सिर उंचा है Feathers so tall यानि पंक बहुत लंबे and head held high जो head यानि जो सिर है वो बहुत उंचा है What a magnificent bird Magnificent का क्या मतलब है यहाँ पे सुन्दर या शानदार तो कितनी सुन्दर या कहें तो कितना शानदार पक्षी है All the others birds cry इसकी ऐसी शान को देखकर दूसरे पक्षियों को रोना आ जाता है कि यह कितना शानदार पक्षी है तो आपको यह चैप्टर अच्छे से समझ में आ गया होगा आप लोगों को कोई भी word यदि टिपिकल लगता है spelling learn करने में problem होती है तो उसे आप बार बार लिखें और लिखकर learn करें ओके, thank you